हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है D.Ed S C V I fourth sem के paper pedagogy of mathematics education की unit 2.1 inductive and deductive method. ये जो inductive and deductive method है वो किसी भी पेडागॉजिकल सब्जेक्ट के टीचिंग मेथड्स के रूप में प्रयोग हो सकता है। इसके हिंदी मीनिंग है आगमन एवं निगमन विधि। तो हम सबसे पहले बात करते हैं आगमन विधि। आगमन विधि क्या होती है? अगर हम युंग के अनुसार, एक साइकोलॉजर हैं युंग, उनके अनुसार बात करें तो स्थूल तथ्यों के आधार पर विशिष्ट से सामान्य की ओर तथा स्थूल से सूक्ष्म की ओर ने जो नियम निकलवाए जाते हैं वे सब आगमन निगमन विधि के अंतर्गत आते हैं। अब बात करते हैं आगमन विधि क्या होती है। आगमन विधि पूरी तरह से अनुमान पर निर्भर करती है। इसका अर्थ होता है सामान्य की ओर पहुंचना या अनुमान लगाते हुए यदि किसी यदि कोई चीज़ एक स्थिति में ऐसी है तो हर स्थिति में ऐसी ही होगी। इस विधि में हम विशेष से सामान्य की ओर जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे उदाहरणों को दे करके नियम की ओर आते हैं। मीन्स क्या, अगर हमें कोई नियम बच्चों को पढ़ाना है तो हम सीधा बच्चों को नियम नहीं बताते हैं, उसको हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स देते हैं और एग्जाम्पल्स के द्वारा हम बताते हैं कि इन सभी एग्जाम्पल्स का निष्कर्ष क्या निकल रहा है कि ये सिद्धांत ऐसा होगा। इसी प्रकार आगमन विधि का प्रयोग जब शिक्षक करता है तो छात्रों को नियमों, सिद्धांतों तथा परिभाषाओं आदि को को पहले से नहीं बताता, बल्कि उदाहरण और तथ्यों तथ्यों के आधार पर बच्चों को सिद्धांतों तक ले जाता है या फिर परिभाषाओं तक ले जाता है। अब बात करते हैं आगमन विधि के सिद्धांत क्या होते हैं। इसके तीन सिद्धांत होते हैं: प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर जाना, स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाना, विशिष्ट से सामान्य की ओर जाना। मीन्स क्या, अगर हम बच्चे को एरिया पढ़ाना चाहते हैं, क्लासरूम में बच्चे को जाके एरिया का फॉर्मूला बताना चाहते हैं, तो हम बच्चे को क्या कहेंगे, उसकी क्लासरूम की लेंथ क्या है और ब्रेथ क्या है। जब बच्चे ने वो जानकारी ले ली तो हम उसे बताएंगे लेंथ को ब्रेथ से गुणा कर दे। अब जो भी रिजल्ट आ रहा है वो क्लासरूम का एरिया होगा। मीन्स क्या कि एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होगा, लेंथ इनटू ब्रेथ। इसके अलावा अगर हम बात करें त्रिभुज बनाने के लिए, बच्चों को हम बताना चाहते हैं कि त्रिभुज क्या होता है या फिर त्रिभुज किस प्रकार का होता है, तो हम बच्चे को कई प्रकार के त्रिभुज बनाने के लिए कहेंगे। उसके बाद फिर हम बच्चे को उसके कोणों का योग निकालने के लिए कहेंगे और फिर हम कहेंगे कि ये त्रिभुज के तीनों कोणों को अगर हम ऐड करें तो 180 डिग्री ही आता है। ऐसा हर स्थिति में सामान्य होगा, आप जैसा भी त्रिभुज बनाएं।
अब बात करते हैं आगमन विधि के गुण क्या होते हैं। यह विधि अगर शिक्षक किसी भी अपने पाठ को परिचय देने के लिए प्रयोग करता है तो यह विधि बहुत ज़्यादा उपयोगी होगी। हम अगर सीधे किसी पाठ पे आ जाएं, बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दें, तो कई बार ऐसा होता है बच्चों को वो पाठ समझ में नहीं आता। लेकिन अगर पाठ पढ़ाने से पहले हम बच्चे को एग्जाम्पल्स दे दें पाठ के बारे में, या फिर एक इंट्रोडक्शन के रूप में एक सेशन ले लें, तो बच्चे को पाठ ज़्यादा अच्छे से समझ में आ सकता है। इसके अलावा यह एक विधि जो है वैज्ञानिक विधि है, जिसमें विद्यार्थी एक निष्कर्ष पर काफ़ी जानने एवं खोजने के बाद पहुंचता है। मीन्स क्या कि अगर हम वैज्ञानिक विधि की बात करें तो वहाँ भी बच्चा क्या करता है, पहले आंकड़ों का संग्रहण करता है, फिर उसका एनालिसिस करता है, फिर सिंथेसिस करता है, उसके बाद रिजल्ट पे आता है। सेम ऐसे इसमें होता है कि बच्चा पहले बहुत सारे एग्जाम्पल्स के बारे में देखता है, जानता है और उसी के आधार पे बच्चा जो है निष्कर्ष निकालता है। इसके अलावा ये विधि जो होती है वो सीखने पे आधारित होती है, इसलिए बच्चा इसमें बहुत ज़्यादा रुचि लेता है। बच्चे के लिए विधि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है। इसके अलावा यह जो विधि होती है वह सेल्फ स्टडी पे बेस्ड होती है, मतलब कि अगर बच्चा स्वयं से पढ़ना चाहता है तभी इस विधि को वो प्रयोग कर सकता है। इसलिए यह विधि जो है बच्चों में सेल्फ स्टडी की हैबिट का भी डेवलपमेंट करती है। ये विधि जो होती है किसी भी छोटी कक्षा के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है, क्योंकि यहाँ पे क्या रहता है, बच्चों की संख्या कम रहती है, टीचर हर बच्चे से इंटरेक्ट कर सकता है, उसके कन्फ्यूज़न्स को क्लियर कर सकता है और वो जहाँ पे गलत है उन्हें सही कर सकता है। अब बात करते हैं इस विधि के दोषों की। आगमन विधि में क्या-क्या दोष होते हैं, तो जैसे अभी हमने चर्चा की, ये विधि जो होती है छोटी कक्षाओं के लिए होती है, तो सेम ये बड़ी कक्षाओं में प्रयोग नहीं की जाती है या फिर नहीं की जा सकती है। इसलिए ये सबसे बड़ा इसका ड्रॉबैक होता है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बड़ी कक्षाओं में इस विधि का प्रयोग करें तो समय ज़्यादा लगेगा, टीचर के ऊपर प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा और सभी बच्चों तक हो सकता है कि समय पे हम सेवाएँ नहीं पहुँचा पाएँ। इसके अलावा ये शिक्षा कई बार ऐसा होता है कि बच्चा जो होता है निष्कर्ष तक पूरी तरह से नहीं पहुँच पाता, इसलिए क्यों? क्योंकि ये जो विधि होती है पूरी तरह से अनुमान पे आधारित होती है, इसलिए हो सकता है कि बच्चे का निष्कर्ष गलत हो सकता है, या फिर अगर उसने ओवर कॉन्फिडेंस में आके उसी निष्कर्ष को सही मान लिया तो आगे चल के उसके जो रिजल्ट्स होते हैं वो भी गलत आ सकते हैं। इसके अलावा ये जो विधि होती है टाइम टेकिंग बहुत ज़्यादा होती है, वो बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होती है, इसके अलावा टीचर के लिए भी बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होती है।
अब बात करते हैं अपनी नेक्स्ट विधि की, Deductive method. Deductive method क्या होता है? यह एक <clears throat> यह विधि आगमन विधि की विपरीत होती है। मीन्स क्या, जैसे कि आगमन विधि में हम पहले एग्जाम्पल्स बता रहे थे, उसके बाद फॉर्मूले या प्रिंसिपल पर आ रहे थे, लेकिन Deductive Method में क्या होता है, हम पहले बच्चे को प्रिंसिपल बताते हैं, फिर उससे रिलेटेड हम बच्चे को एग्जाम्पल्स देते हैं। यह विधि जो होती है सामान्य से विशेष की ओर जाती है, सूक्ष्म से स्थूल की ओर जाती है और सूत्रों से नियमों की ओर जाती है। मीन्स क्या कि निगमन विधि द्वारा शिक्षण पहले शिक्षक पहले परिभाषा या नियम या सूत्र सिखाता है, उसके पश्चात बच्चों को उसका एग्जाम्पल्स के द्वारा स्पष्टीकरण देता है। ठीक है, अब इस विधि के गुण क्या होते हैं? इस यह विधि जो होती है बहुत कम टाइम टेक करती है, क्योंकि इसमें जो है हम बच्चों को पहले ही प्रिंसिपल का ज्ञान करा देते हैं, उसके बाद बच्चा जो है इस पर काम करना स्टार्ट करता है। इसके अलावा या जब बच्चे को किसी भी क्वेश्चन का अभ्यास करना होता है, चैप्टर का एक्सरसाइज करना होता है, तो ये विधि बहुत ज़्यादा उसके लिए उपयोगी होती है। मीन्स क्या, बच्चे को पहले आपने फॉर्मूला बता दिया, फिर आपको उसे बता दिया कि क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व होगा, तो वो पूरी तरह से डिपेंडेंट हो जाता है फॉर्मूले पे और वो सारे क्वेश्चन को उसी फॉर्मेट में सॉल्व करता है। इसके अलावा जैसे कि हमने आगमन विधि में देखा था कि वो छोटी कक्षाओं के लिए उपयोगी है, ये जो विधि होती है बड़ी कक्षाओं के लिए उपयोगी होती है। इसके अलावा हम बात करते हैं इसके दोष क्या होते हैं। निगमन विधि के दोष इस होते हैं कि यह विधि जो है नई खोज करने के लिए उपयुक्त नहीं होती। जैसे कि आगमन विधि में बच्चा अनुमान लगाता है या फिर उदाहरणों के द्वारा अपनी स्वयं की सूझ के द्वारा बच्चा निष्कर्षों पे आता है, तो कहीं ना कहीं वो नई खोज को प्राप्त करता है। लेकिन निगमन विधि में ऐसा नहीं होता, बच्चा नई खोज नहीं कर पाता क्योंकि उसे पहले से ही सिद्धांतों का ज्ञान करा दिया जाता है और सिर्फ उनका वो यूज़ करता है। इसके अलावा यह विधि जो है रटने को बढ़ावा देती है। मीन्स कि अगर बच्चे को हमने फॉर्मूला बता दिया और वो उसको सॉल्व कर रहा है तो हम उसे बार-बार रटने के लिए फोकस कर रहे हैं कि आप फॉर्मूला याद कर लो, इसी के आधार पे आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा। इसके अलावा इसमें जो ज्ञान होता है अर्जित किया हुआ वो बच्चे का स्थायी नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे बच्चा चीज़ों को रटता है और रटने में क्या होता है कि अगर आप एक चीज़ भूले तो पूरी तरह से इक्वेशन आपकी गड़बड़ा जाती है। लेकिन आगमन विधि में क्या होता था, बच्चा स्वयं से ज्ञान को प्राप्त करता था, इसलिए उसका जो ज्ञान होता था वो स्थायी होता था।
इसके अलावा इस विधि में बच्चे का जो भी ज्ञान होता है वो अपूर्ण होता है और अस्पष्ट होता है। क्यों? क्योंकि बच्चे को नहीं पता है कि फॉर्मूला किस तरह से निकला या फिर फॉर्मूले का ओरिजिन कैसे हुआ, प्रिंसिपल की हिस्ट्री क्या है। मीन्स क्या उसे रिज़ल्ट तो पता है लेकिन रिज़ल्ट किस तरह से आया बच्चे को ये नहीं पता होता है, इसलिए उसका जो भी ज्ञान होता है वो अधूरा होता है, अपूर्ण होता है। इसके अलावा इस विधि में बच्चे को मौलिकता के बारे में एवं सृजनात्मकता का विकास नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे बच्चे को, बच्चा टोटली डिपेंडेंट होता है प्रिंसिपल पे, उसे प्रिंसिपल पता चल चुका है, अब वो उसे यूज़ करेगा, अप्लाई करेगा, इसलिए वहाँ पे ना ही उसके अंदर कोई क्रिएटिविटी डेवलप होती है, ना ही उसके अंदर कोई भी मौलिकता डेवलप होती है। यह जो विधि होती है वो ज़्यादातर बड़े बच्चों की कक्षाओं के लिए उपयोगी होती है, छोटे बच्चों के लिए उपयोगी नहीं होती, क्योंकि छोटे बच्चों को अगर हम फॉर्मूला दें और उन्हें एग्ज़ाम क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए कहें तो हो सकता है बच्चा वहीं पे कंफ्यूज हो जाए। तो ज़्यादातर देखा जाता है कि प्राइमरी कक्षाओं में आगमन विधि का प्रयोग किया जाता है, जबकि हायर एजुकेशन में या फिर बड़ी कक्षाओं में निगमन विधि का प्रयोग किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हमने आगमन और निगमन विधि के बारे में जाना और उसके गुण क्या होते हैं और दोष क्या होते हैं उसके बारे में जाना। Thank you.